राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि आप घर पे आसानी से धुनी कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, धुनी करने से हमारे घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो दूर हो जाती है। नज़र दोष हो या वास्तु दोष हो, जो भी हो वो दूर हो जाता है। या किसी ने कुछ किया होता है टोना टोटका, वो भी ख़त्म हो जाता है। तो हमें हफ्ते में कम से कम एक बार रविवार के दिन तो धुनी ज़रूरी करनी चाहिए। अगर हो सके तो आप अमावस्या के दिन या पूर्णिमा के दिन, दोनों में से किसी एक दिन तो ज़रूर ही करें, या फिर संडे के दिन तो आपको ज़रूर ही करना चाहिए। तो देखिए अब हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी धुनी करने के लिए, हम वो देखते हैं। तो सबसे पहले हमें ये गाय के जो उपले होते हैं वो चाहिए। अगर आपके पास गाय के उपले नहीं हैं तो आप जो नारियल के ऊपर का जो छिलका आता है वो ले सकते हैं। इसके बाद से हमें ऐसे एक मिट्टी का चाहिए, ये ऐसे एक मिट्टी का हमें पात्र चाहिए जिसके अंदर हम इस गाय के उपले को जलाएंगे और उसके ऊपर हम धुनी करेंगे। उसके बाद से हमें ये देखिए havan samagri मैंने ली है, और फिर Kapoor चाहिए हमें, ये dhuna है, और फिर हमने हमें थोड़ा सा ये Loban चाहिए और long और इलायची ली है। ये सब मैंने लिया है। अगर ज़्यादा परेशानी है तो हम थोड़ा सा ये पीले सरसों भी ले सकते हैं और थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों को हमें एक साथ मिला के पाउडर बना लेना है या दरदरा कूट लेना है। उसके बाद से आप इन सभी चीज़ों को मिला के एक डब्बे में रख सकते हैं और जब भी आपको धुनी करनी है आप थोड़ा सा निकाल के कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इस गाय के उपले को जला लेते हैं और उसके ऊपर हम धुनी करते हैं।
ये देखिए इस तरह से हम गाय के उपले को गैस पे रख के और अच्छे से इसको पका लेंगे।
देखिए इसकी मदद से मैंने सभी चीज़ों का एक दरदरा पाउडर तैयार कर लिया है। अब इससे हम धुनी करेंगे। हमारा आग तैयार हो गया है। अब हम इस पे इस ये जो पाउडर बनाया है उसको थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे। देखिए इसको डालने से ये बहुत ज़्यादा धुआं दे। इसके बाद देखिए शाम की पूजा के बाद इसे हम थोड़ा सा जला के और अपने मंदिर में भगवान जी के पास इस तरह से घुमा देंगे और घर के सभी कोनों में इसका हमें धुनी देना है। इसके धुएं को हमें घर के सभी कोनों में घुमाना है। तो इस तरह से आप भी घर पे धुनी बनाइए और आप हफ्ते में कम से कम एक बार तो घर के सभी कोनों में इस तरह से धुनी ज़रूर से दीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।